हाथरस बलात्कार पीड़िता के प्रकरण में पुलिस द्वारा पीड़ित परिवार से मिलने गए महिला पत्रकार और महिला नेताओं से अभद्र व्यवहार किया गया। इस मामले पर गृह मंत्री अमित शाह को पत्र और चूड़ियां भेजकर देश की बेटियों और महिलाओं की जिम्मेदारी लेने में सक्षम नहीं होने का आरोप लगाया। साथ ही संविधान चौक पर कैंडल जलाकर पीड़िता को श्रद्धांजलि दी गई है।
राष्ट्रवादी युवती कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष सक्षणा सलगर के मार्गदर्शन में nagpur शहर अध्यक्ष पूनम रेवतकर के नेतृत्व में महिला पत्रकार और महिला नेता हाथरस बलात्कार पीड़िता के प्रकरण में पुलिस द्वारा पीड़ित परिवार से मिलने गए थे। वहां उनके साथ अभद्र व्यवहार किया गया। इस घटना में विधि सोनुले, बबीता मांडवकर, ईशा रानडे, धनश्री बावने आदि महिला पत्रकार और महिला नेता शामिल थी। इस मामले पर गृह मंत्री अमित शाह से किसी भी तरह की प्रतिक्रिया नहीं आने पर उनसे पत्र व्यवहार कर निषेध किया गया। देश की बेटियों और महिलाओं की जिम्मेदारी लेने में सक्षम नहीं होने का आरोप गृह मंत्री पर लगाते हुए उन्हें चूड़ियों का गिफ्ट भेजकर घर पर बैठे रहने का आदेश दिया गया। साथ ही पीड़िता के परिवार को प्रोत्साहित करते हुए संविधान चौक पर कैंडल जलाकर पीड़िता को श्रद्धांजलि दी गई। इस श्रद्धांजलि समारोह में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी nagpur के वरिष्ठ उपाध्यक्ष नूतन रेवतकर, nagpur राष्ट्रवादी विद्यार्थी कांग्रेस के अध्यक्ष रवि पराते और अन्य लोग उपस्थित थे।
संपूर्ण महाराष्ट्रात माननीय खासदार सुप्रियाताई सुळे व आमच्या युवतीच्या प्रदेशाध्यक्ष सक्षणाताई सलगर यांच्या मार्गदर्शनात नेहमी युवतीची संघटना संपूर्ण महाराष्ट्रात काम करत असते आणि ह्याच वेळेला ही जी घटना घडलेली आहे हाथरसमध्ये याचा निषेध म्हणून आमच्या सक्षणाताईंच्या मार्गदर्शनाखाली संपूर्ण महाराष्ट्रातून अमित शाह यांना त्यांच्या पत्त्यावर बांगड्या हे भेट पाठवण्यात येत आहेत। आज आम्ही सुद्धा राष्ट्रवादी युवती काँग्रेस nagpurतर्फे अमित शाह यांना बांगड्यांचा भेट पाठवला आहे, जेणेकरून त्यांनी बांगड्या घालावा आणि घरी बसावं, कारण महिला व युवतींच्या सुरक्षिततेची ते काही जबाबदारी घ्यायला तयार नाही आहेत।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ दीपिका धनेश्वर, INBCN NEWS nagpur।